नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग करंट अफेयर्स के स्पेशल 200 जो है क्वेश्चंस को देखेंगे, जो कि R O R A mains exam जो कि कल आयोजित होना है, यानी कि 24 अप्रैल 2022 को आर ओ आर ओ का मेंस है, तो उसके लिए, और साथ में जो है U P P C S exam जो कि 12 जून 2022 को ये पेपर होना है। तो इन दोनों ही परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स हैं। तो 200 करंट अफेयर्स हैं जिसमें से आपको जो है बहुत सारे क्वेश्चन परीक्षा में देखने को जरूर मिलेंगे। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और पीडीएफ इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक भी दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे राष्ट्रीय जो घटनाक्रम है उससे जुड़े करंट अफेयर्स। तो पहला यहाँ पे आप देख सकते हैं, भारत का पहला वाटर प्लस शहर किसे घोषित किया गया है? तो इंदौर को भारत का पहला वाटर प्लस शहर घोषित किया गया है। इंदौर की आपका मध्य प्रदेश से में है। उसके बाद दूसरा है, भारत का पहला मानवयुक्त महासागर मिशन समुद्रयान को कहाँ से लॉन्च किया गया है? तो इसे चेन्नई से लॉन्च किया गया है। तीसरा प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा लैंडफिल बायोगैस प्लांट को कहाँ लॉन्च किया गया? तो ये हैदराबाद में लॉन्च हुआ है। चौथा प्रश्न है, भारत का पहला डिजिटल खाद्य संग्रहालय कहाँ खुला है? तो ये तंजावुर में खुला है। पांचवा प्रश्न है, भारत का पहला स्मार्टफोन आधारित ई वोटिंग समाधान किस राज्य ने विकसित किया है? तो ये तेलंगाना ने विकसित किया है। अगला प्रश्न है, अन्नपूर्णा पर्वत को फतह करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो ये बनी है प्रियंका मोहिते। सातवां प्रश्न है, भारत का पहला टीबी मुक्त केंद्र शासित प्रदेश कौन बना है? तो वह है लक्षद्वीप। टीबी मुक्त यानी कि टीबी जो है ट्यूबरकुलोसिस बीमारी मुक्त जो है केंद्र शासित प्रदेश पूछा गया है, तो लक्षद्वीप है ये। आठवां प्रश्न है, ऑफ ग्रिड सौर पंप स्थापित करने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन बना है? तो वह है हरियाणा। नौवां प्रश्न है, किस मेट्रो रेल ने भारत की पहली सबसे हल्की मेट्रो ट्रेन लॉन्च की जिसे एल्यूमिनियम से बनाया गया है? तो पुणे मेट्रो के द्वारा लॉन्च किया गया है। भारत की पहली स्मार्ट हेल्थ कार्ड योजना किस राज्य ने शुरू की है? तो उड़ीसा ने शुरू किया है। और भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय समुद्री सेवा क्लस्टर की स्थापना कहाँ की गई? तो गिफ्ट सिटी अहमदाबाद में की गई है। अगला प्रश्न है, रोपवे को पब्लिक ट्रांसपोर्ट के रूप में शुरू करने वाला भारत का पहला शहर कौन बना है? तो यह वाराणसी है। तेरहवां प्रश्न है, भारत का पहला अटल कम्युनिटी इनोवेशन सेंटर कहाँ खोला जाएगा? तो यह जयपुर में खोला जाएगा। और हर घर को बिजली से जोड़ने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो वह है गोवा। और भारत का पहला मत्स्य पालन हब कहाँ स्थापित किया जा रहा है? तो ये भी गोवा में स्थापित किया जा रहा है।
भारत की पहली हवाई टैक्सी सेवा की शुरुआत कहाँ से कहाँ तक हुई है? तो हिसार से चंडीगढ़ जो है भारत की पहली हवाई टैक्सी सेवा की शुरुआत हुई है। सत्रहवां प्रश्न है, भारत का पहला पेपरलेस बजट किस वित्तीय वर्ष में पेश किया गया? तो यह 2021-22 में जो है पेश किया गया था और उत्तर प्रदेश में जो है पहला पेपरलेस बजट पेश किया गया था। अठारहवां प्रश्न है, भारत का पहला बुद्धिस्ट थीम पार्क कहाँ बनाए जाने की घोषणा की गई है? तो सांची, मध्य प्रदेश में। भारत के पहले प्रवासी श्रमिक सेल का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो सूरत में किया गया है। और भारत में पहली बार मोंक फ्रूट की खेती कहाँ की गई है? तो कुल्लू, हिमाचल प्रदेश में। इक्कीसवां प्रश्न है, भारत की पहली कृषि आधारित सौर ऊर्जा परियोजना की शुरुआत कहाँ की गई? तो राजस्थान में किया गया है। और भारत के किस पहला पूर्ण अंतर्राष्ट्रीय क्रूज टर्मिनल का उद्घाटन किया गया? तो सागरिका नाम है इसका। तेईसवां प्रश्न है, भारत में पहली बार जनजातीय गौरव दिवस कब मनाया गया? तो 15 नवंबर 2021 को मनाया गया और भगवान बिरसा मुंडा के जन्म दिवस पर जो है भारत में पहली बार जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाया गया है। चौबीसवां प्रश्न है, भारत का पहला मानव अंतरिक्ष मिशन नाम क्या है? तो गगनयान है यह। और दुनिया का पहला आनुवांशिक रूप से संशोधित रबर का पौधा कहाँ लगाया गया? तो गुवाहाटी, असम में लगाया गया है। भारत में पहली बार पराक्रम दिवस कब मनाया गया? तो 23 जनवरी 2021 को मनाया गया है और पराक्रम दिवस सुभाष चंद्र बोस के जन्म दिवस पर जो है मनाया गया है। सत्ताईसवां प्रश्न है, भारत का पहला इग्लू कैफ़े कहाँ बनाया गया? तो गुलमर्ग, कश्मीर में बनाया गया है इग्लू कैफ़े। किस शहर में दुनिया के पहले पहियों पर संग्रहालय का उद्घाटन किया गया? तो कोलकाता में किया गया है। दालचीनी की संगठित खेती शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो वह है हिमाचल प्रदेश। और भारत की सबसे बड़ी ओपन एयर फर्नरी कहाँ विकसित की गई है? तो रानीखेत में विकसित की गई है, रानीखेत उत्तराखंड में है। इकतीसवां प्रश्न है, भारतीय नौसेना ने विश्व के सबसे बड़े का राष्ट्रीय ध्वज को कहाँ प्रदर्शित किया है? तो गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में। बत्तीसवां प्रश्न है, भारत के सबसे ऊंचे यानी कि 24 मीटर के एयर प्यूरीफायर टावर का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो चंडीगढ़ में किया गया है। विश्व का सबसे ऊंचा ईवी चार्जिंग स्टेशन कहाँ खोला गया? तो हिमाचल प्रदेश में यह खोला गया है। इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन है ये, तो हिमाचल प्रदेश में यह खोला गया है। भारत के किस शहर में विश्व के सबसे ऊंचे रेडियो स्टेशन पर हाई पावर ट्रांसमीटर का उद्घाटन किया गया? तो कारगिल में किया गया है। और किस भारतीय कंपनी ने दुनिया का पहला merchant share holding programme launch किया है? तो भारत पे ने लॉन्च किया है। और भारत का पहला यूरो ग्रीन बॉन्ड किसके द्वारा जारी किया गया? तो पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन के द्वारा जारी किया गया है।
दुनिया के सबसे ऊंचे मूवी थिएटर का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो लद्दाख में किया गया है। और महिलाओं को उनके पति की पैतृक संपत्ति में सह स्वामित्व का अधिकार देने वाला राज्य कौन बना है? तो उत्तराखंड बन गया है। दुनिया के सबसे ऊंचे मूवी थिएटर का उद्घाटन तो लद्दाख में किया गया है। और ड्रोन के माध्यम से वैक्सीन आपूर्ति का निगरानी करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो तेलंगाना बना है। अब है अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम। तो अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम में आप देख सकते हैं कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का पहला मामला किस देश में देखा गया? तो यह दक्षिण अफ्रीका में देखा गया था। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से पहली मृत्यु किस देश में हुई? तो ब्रिटेन में हुई थी। और भारत में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का पहला मामला कहाँ देखा गया? तो यह कर्नाटक में देखा गया था। कोविड नाइन्टीन के नोवावैक्स टीके को मान्यता देने वाला पहला देश कौन बना है? तो इंडोनेशिया है वह। और विश्व का सबसे बड़ा hydrogen fuel cell power plant कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो दक्षिण कोरिया में स्थापित किया जाएगा। केटू शिखर, केटू के शिखर को फतह करने वाले विश्व के सबसे कम उम्र के पर्वतारोही कौन बने हैं? तो सहरोज कासिफ, ये पाकिस्तान के हैं। सैंतालीसवां प्रश्न, विश्व की पहली चालक रहित यानी कि सेल्फ ड्राइविंग ट्रेन किस देश ने लॉन्च की है? तो जर्मनी के द्वारा यह लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र ग्लोबल कॉम्पैक्ट में सम्मिलित होने वाली पहली भारतीय दोपहिया निर्माता कंपनी बनी है तो वह टीवीएस मोटर। अगला प्रश्न है, अंतरिक्ष में चलने वाली चीन की पहली महिला कौन बनी है? तो वह है वांग यापिंग। पचासवां प्रश्न है, अंतरिक्ष में पहुंचने वाले विश्व के सबसे उम्रदराज व्यक्ति कौन बने हैं? तो वह है विलियम सेटनर। अगला प्रश्न है, विश्व का पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह जो है ये एस डी जी सैट फर्स्ट को किसने अंतरिक्ष में भेजा है? तो चीन ने भेजा है। विश्व का सबसे बड़ा एवं सबसे ऊंचा ऑब्जर्वेशन व्हील कहाँ खोला जाएगा? तो दुबई में यह खोला जाएगा। हवा से सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करने वाला विश्व का सबसे बड़ा संयंत्र ओ आर सी ए कहाँ शुरू किया गया? तो आइसलैंड में यह शुरू किया गया है। योग और आयुर्वेद पर पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन किस देश में आयोजित किया गया? तो जाग्रेब क्रोएशिया में आयोजित किया गया। अगला प्रश्न है, अमेरिकी स्टॉक एक्सचेंज नास्डाक को में सूचीबद्ध होने वाली पहली भारतीय अक्षय ऊर्जा कंपनी कौन बनी है? तो वह रिन्यू पावर। विश्व का पहला ऊर्जा द्वीप कौन सा देश बना रहा है? तो डेनमार्क, जो कि उत्तरी सागर में यह बना रहा है। और यात्रियों के लिए टैक्सी वोट सेवा शुरू करने वाला दुनिया का पहला एयर बस ऑपरेटर तो वह Air Asia India. Non alcoholic fatty liver रोग एन के लिए कार्रवाई की आवश्यकता की पहचान करने वाला दुनिया का पहला देश तो वह है भारत। सिंथेटिक कैनबिनोइड पदार्थों पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना है? तो वह चीन। और विश्व का सबसे बड़ा रेडियो टेलीस्कोप कहाँ खोला गया? तो ये भी चीन में ही खोला गया है। विश्व के पहले ship tunnel stand, ship tunnel का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? तो नॉर्वे में जो है इसका निर्माण किया जा रहा है। और वित्तीय क्षेत्र को विनियमित करने के लिए जलवायु परिवर्तन कानून पेश करने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? तो वह है न्यूजीलैंड। विश्व का पहला लकड़ी का उपग्रह किस देश में डिजाइन एवं निर्मित किया गया? तो न्यूजीलैंड में किया गया और वीजा वुडसेट। फिर आपका आर्कटिक क्षेत्र में जलवायु परिवर्तन को निगरानी करने वाला पहला उपग्रह कौन है? तो वह है आर्कटिक यम। और किस देश ने सार्को नामक एक सुसाइड मशीन को इच्छा मृत्यु के लिए प्रयोग किए जाने की मंजूरी दी है? तो स्विट्जरलैंड ने। अब है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी से जुड़े घटनाक्रम। तो भारत का पहला ई फिश मार्केट ऐप किस राज्य द्वारा लॉन्च किया गया है? तो असम के द्वारा लॉन्च किया गया। विश्व का पहला सौर अन्वेषण उपग्रह किस देश ने लॉन्च किया है? तो ये चीन ने लॉन्च किया है। अंतरिक्ष में शूट होने वाली विश्व की पहली फिल्म कौन बनी है? तो यह द चैलेंज. और भारत का पहला वन्यजीव डीएनए परीक्षण प्रयोगशाला कहाँ स्थापित किया गया? तो महाराष्ट्र में स्थापित किया गया। भारत का पहला ड्रोन प्रौद्योगिकी अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थापित किया गया? तो आईआईटी गुवाहाटी में स्थापित किया गया है। भारत की पहली लीगो परियोजना कहाँ शुरू की गई है? तो हिंगोली महाराष्ट्र में शुरू किया गया है। भारत का पहला स्वदेशी मोटर चालित व्हीलचेयर वाहन जिसे नियो बोल्ट कहा जाता है को किसने विकसित किया? तो आईआईटी मद्रास ने विकसित किया है। यह सूचना प्रौद्योगिकी नियमों के तहत पारदर्शिता रिपोर्ट प्रकाशित करने वाली पहली प्रौद्योगिकी कंपनी कौन बनी है? तो यह गूगल इंडिया। भारत का पहला बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक किसने विकसित की है? तो centre of excellence sustainable polymer IIT Guwahati ने विकसित किया है। भारत की निजी स्पेस कंपनी स्काई रूट द्वारा निर्मित किस क्रायोजेनिक इंजन का परीक्षण किया गया? तो यह है धवन फर्स्ट। अब है खेल कूद से जुड़े घटनाक्रम। तो भारत के पहले खेल मध्यस्थता केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया? अहमदाबाद में किया गया है। भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने अपना पहला डे नाइट टेस्ट मैच जो कि गुलाबी गेंद से होता है किस देश के खिलाफ खेला है? तो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम ने अपना पहला डे नाइट टेस्ट मैच जो भी गुलाबी गेंद से होता है किस देश के खिलाफ खेला है? तो बांग्लादेश के खिलाफ। तो महिला टीम पूछा जाए तो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, पुरुष टीम पूछा जाए तो बांग्लादेश के खिलाफ। विश्व में पहला डे नाइट टेस्ट मैच किसके बीच खेला गया? तो यह ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच खेला गया है। गुलाबी गेंद टेस्ट क्रिकेट में शतक लगाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बनी है? तो यह स्मृति मंधाना, जो कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ इन्होंने शतक लगाया है। अगला प्रश्न है, विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कुश्ती खिलाड़ी कौन बनी है? तो यह अंशु मलिक।
ऑस्ट्रेलिया ने अपना पहला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप किस देश को हराकर जीता है? तो न्यूजीलैंड को हराकर इन्होंने जीता है। विश्व का पहला FIFA football of school programme कहाँ लॉन्च किया गया? तो भुवनेश्वर उड़ीसा में लॉन्च किया गया है। टोक्यो ओलंपिक 2020 के हॉकी खेल में हैट्रिक गोल करने वाली पहली भारतीय महिला हॉकी खिलाड़ी कौन बनी है? तो है वंदना कटारिया। अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में एक इनिंग में पूरे दस विकेट लेने वाले विश्व के तीसरे गेंदबाज कौन बने हैं? तो हैं एजाज पटेल की न्यूजीलैंड के हैं और ये भारत के खिलाफ। अब है पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी से जुड़े करंट अफेयर्स। तो भारत का पहला शून्य सॉरी भारत का पहला शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन वाला हवाई अड्डा कहाँ बन रहा है? तो नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा से जेवर में है और उत्तर प्रदेश में यह बन रहा है। भारत का पहला घास संरक्षण केंद्र कहाँ विकसित किया जा रहा है? तो रानीखेत उत्तराखंड में विकसित किया जा रहा है। पूर्ण नवीकरणीय पीवीसी प्लास्टिक से बना भारत का पहला क्रेडिट कार्ड किसने लॉन्च किया है? तो एच एस बी सी इंडिया ने लॉन्च किया है। भारत का सबसे बड़ा यानी कि 10 मेगावाट हरित हाइड्रोजन संयंत्र किसके द्वारा बनाया जाएगा? तो गेल के द्वारा बनाया जाएगा। भारत का पहला राज्य जिसने खुद की वन्यजीव कार्य योजना 2021 से 30 लॉन्च की है तो महाराष्ट्र ने लॉन्च किया है। भारत का पहला डुगोंग यानी कि एक प्रकार का समुद्री गाय है डुगोंग संरक्षण रिजर्व कहाँ स्थापित किया जा रहा है? तो पाक की खाड़ी जो कि तमिलनाडु में है वहाँ पे स्थापित किया जा रहा है। आईआईटी दिल्ली और आईआईटी बॉम्बे द्वारा विकसित भारत का पहला स्मॉग टावर कहाँ स्थापित किया गया? तो कनॉट पैलेस नई दिल्ली में स्थापित किया गया है। यह शहरी क्षेत्र में सामुदायिक वन संसाधन अधिकारों को मान्यता देने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो यह छत्तीसगढ़। भारत की पहली ग्रीन हाइड्रोजन मोबिलिटी परियोजना कहाँ स्थापित की जा रही है? तो लद्दाख में स्थापित किया जा रहा है। और भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट कहाँ स्थापित किया गया? तो मथुरा रिफाइनरी उत्तर प्रदेश में यह स्थापित किया गया है। वेटलैंड संरक्षण और प्रबंधन के लिए भारत के पहले केंद्र की स्थापना कहाँ की जा रही है? तो चेन्नई तमिलनाडु में की जा रही है। भारत में कहाँ सबसे अधिक ऊंचाई वाले हर्बल पार्क का उद्घाटन किया गया? तो चमोली उत्तराखंड में जो है उद्घाटन किया गया है। भारत के सबसे बड़े सुगंधित उद्यान का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो ये भी उत्तराखंड में ही किया गया है। जैव ईंटों से निर्मित भारत के पहले भवन का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो आईआईटी हैदराबाद में किया गया। भारत का पहला वज्रपात अनुसंधान परीक्षण केंद्र कहाँ स्थापित किया जा रहा है? तो उड़ीसा के बालासोर में स्थापित किया जा रहा है। और फिर जो है राष्ट्रीय घटनाक्रम से जुड़े देखते हैं तो भारत का प्रथम जल टैक्सी सेवा कहाँ शुरू हुआ है? तो मुंबई महाराष्ट्र में शुरू हुआ है। भारत का प्रथम जल मेट्रो परियोजना वाला शहर कौन सा है? तो कोच्चि है। पेंशन भोगियों के लिए डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र प्रणाली शुरुआत करने वाला प्रथम राज्य कौन बना है? तो यह ओडिशा। और भारत का पहला ओपन रॉक संग्रहालय कहाँ खोला गया? तो हैदराबाद में खोला गया है यह। दक्षिणी ध्रुव को ट्रैक करने वाली भारतीय मूल की प्रथम महिला कौन बनी है? तो यह हरप्रीत सिंह चंडी। भारत का पहला हेली हब कहाँ खुलेगा? तो गुरुग्राम में खुलेगा।
भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी कि आईआईटी भारत से बाहर सर्वप्रथम कहाँ खुलेगा? तो यह संयुक्त अरब अमीरात में खुलेगा। भारत में बुलेट ट्रेन के लिए बनने वाली पहली स्टेशन कौन होगी? तो वह है सूरत। और भारत का पहला सैनिटरी नैपकिन मुक्त गांव कौन बना है? तो यह कुबलांगी, जो कि केरल का गांव है यह। भारत का पहला coal to methanol pilot plant की शुरुआत किसने की है? तो भेल के द्वारा किया गया और हैदराबाद में। भारत का पहला पॉडकास्ट किस्सा खादी का किस पुलिस की पहल है? तो यह दिल्ली पुलिस की पहल है। डिजिटल न्याय घड़ी शामिल करने वाला भारत का पहला उच्च न्यायालय कौन बना है? तो यह गुजरात उच्च न्यायालय। बारह दशमलव सात पाँच आठ किलोमीटर की बनने वाली भारत की सबसे लंबी सुरंग कौन होगी? तो यह उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक परियोजना। और स्मार्ट कार्ड शस्त्र लाइसेंस की शुरुआत करने वाला भारत का पहला पुलिस बल कौन बना है? तो यह है दिल्ली पुलिस। और भारत का पहला धूम्रपान युक्त राज्य कौन बना है? तो यह हिमाचल प्रदेश है। भारत की पहली मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन को कहाँ लॉन्च किया गया है? तो गाजियाबाद यूपी में लॉन्च किया गया इसे। भारत का पहला बाल विवाह मुक्त जिला किसे घोषित किया गया है? तो गंजम जिला उड़ीसा को जो भारत का पहला जिला है जो कि बाल विवाह मुक्त घोषित किया गया है। नासा के अंतर्राष्ट्रीय वायु और अंतरिक्ष कार्यक्रम को पूरा करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो यह जानवी डांगेटी, जो कि आंध्र प्रदेश से हैं। यह किस केंद्र शासित प्रदेश ने पहले शिक्षक विश्वविद्यालय की स्थापना की मंजूरी दी? तो दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश ने। भारत की सबसे युवा, जो कि 25 वर्ष की है, महिला पायलट कौन बनी है? तो यह आयशा अजीज। भारत के दूसरे सबसे लंबे एक्सप्रेसवे गंगा एक्सप्रेसवे की लंबाई कितनी है? तो गंगा एक्सप्रेसवे की लंबाई पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर है। भारत की सबसे बड़ी रिक, रिक्लाइनिंग बुद्ध यानी कि शयन मुद्रा में की प्रतिमा को कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो बोध गया बिहार में स्थापित किया जाएगा। भारत का सबसे बड़ा, भारत का सबसे लंबा स्टील आर्क ब्रिज कहाँ उद्घाटन कहाँ किया गया? तो मेघालय में किया गया है यह। किस सुरंग को 10,000 फीट से ऊपर दुनिया की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग के रूप में प्रमाणित किया गया? तो यह अटल रोड टनल। उसके बाद है विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म किस रेलवे स्टेशन पर बनेगा? तो यह हुबली रेलवे स्टेशन पर बनेगा और हुबली कहाँ है? तो यह कर्नाटक में है। भारत का सबसे अधिक हवाई अड्डों की संख्या वाला राज्य कौन बना है? तो यह उत्तर प्रदेश, जहाँ पे आठवां हवाई अड्डा जो है बन, जो बन रहा है वह बरेली में। भारत में अपनी तरह की पहली साइकिलिंग नीति ड्राफ्ट किसने जारी की है? तो चंडीगढ़ ने। टाटा पावर और टाटा मोटर्स ने संयुक्त रूप से भारत के सबसे बड़े सोलर कारपोरेट जो है कारपोर्ट का उद्घाटन कहाँ किया? तो पुणे में इसका उद्घाटन किया गया है। उड़ीसा के सबसे लंबी पुल टी सेतु का उद्घाटन किस नदी पर किया गया? तो महानदी पर किया गया है। जम्मू कश्मीर के पहले दूध गांव किसे घोषित किया गया है? तो जेरी बस्ती को घोषित किया गया, जेरी हैमलेट भी कहा जाता है। भारत के पहले जियो पार्क कहाँ खोले जाएंगे? तो लमेता गांव जो कि जबलपुर मध्य प्रदेश में है यह। किस राज्य ने भारत में अपनी तरह का पहला ब्रेन हेल्थ इनिशिएटिव लॉन्च किया? तो कर्नाटक राज्य सरकार ने। भारत का पहला पेपरलेस न्यायालय कौन बन गया है? तो यह केरल। विश्व की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली फ्लाइंग बोट जिसका नाम है द जेट किस शहर में शुरुआत होगी? तो दुबई में। भारत का पहला बायोमास आधारित हाइड्रोजन संयंत्र किस राज्य में स्थापित होगा? तो मध्य प्रदेश में होगा यह। भारत की पहली ग्रीन हाइड्रोजन या ग्रीन अमोनिया नीति को किस मंत्रालय ने अधिसूचित किया? तो बिजली मंत्रालय ने। हाइड्रोजन ऊर्जा पर पहले अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। किस शहर में भारत की पहली ग्रीन हाइड्रोजन इलेक्ट्रोलाइजर निर्माण इकाई शुरू की गई है? तो बेंगलुरु में किया गया यह। आईओसी किस शहर में भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन संयंत्र स्थापित करेगी? तो मथुरा में यह स्थापित करेगी आईओसी यानी कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन। एनटीपीसी किस शहर में भारत की पहली ग्रीन हाइड्रोजन परिवहन या परियोजना मोबिलिटी स्थापित करेगी? तो लेह लद्दाख में। ऑयल किस पूर्वोत्तर राज्य में भारत की पहली ग्रीन हाइड्रोजन संयंत्र स्थापित करेगा? तो असम में। फिर आपका गेल किस शहर में प्राकृतिक गैस प्रणाली में हाइड्रोजन के मिश्रण की भारत की पहली परियोजना शुरू की है? तो इंदौर मध्य प्रदेश में। उसके बाद एनटीपीसी द्वारा भारत की पहली ग्रीन हाइड्रोजन माइक्रोग्रिड परियोजना कहाँ स्थापित की जाएगी? तो सिम्हाद्री जो कि आंध्र प्रदेश में है। और कौन सा देश हाइड्रोजन टास्क फोर्स लॉन्च करने की घोषणा की? तो भारत और अमेरिका ने। सौ प्रतिशत महिला स्वामित्व वाला भारत का पहला औद्योगिक पार्क कहाँ खोला गया? तो हैदराबाद तेलंगाना में खोला गया है यह। अब है अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम। तो किस देश ने पहली बार नागरिक हवाई क्षेत्र में ड्रोन उड़ाने की अनुमति दी है? तो इजराइल ने अनुमति दी है। एशिया का पहला सहतूत जीवाश्म किस राज्य में खोजा गया? तो राजस्थान भारत में खोजा गया है। और किस देश ने अपनी पहली राष्ट्रीय सुरक्षा नीति लागू की है? तो पाकिस्तान ने। अमेरिकी सिक्के पर दिखाई देने वाली पहली अश्वेत महिला कौन बनी है? तो यह माया एंजेलो। और विश्व में सबसे लंबे मेट्रो नेटवर्क वाला शहर कौन बना है? तो यह शंघाई चीन का। तीन ट्रिलियन डॉलर के शेयर बाजार मूल्य वाली विश्व की पहली कंपनी कौन बनी है? तो यह एप्पल। किस देश ने कृत्रिम सूर्य के बाद अब अपना पहला कृत्रिम चंद्रमा भी तैयार कर लिया है? तो चीन ने।
ऊँटों के लिए दुनिया का पहला लग्जरी होटल कहाँ बनाया गया? तो सऊदी अरब में बनाया गया है। दुनिया भर में अकेले उड़ान भरने वाली सबसे कम उम्र यानी कि 19 वर्ष की महिला कौन बनी है? तो ये जारा रदरफोर्ड जो कि बेल्जियम की हैं। विश्व के सबसे बड़े अक्षय ऊर्जा पार्क का निर्माण कहाँ किया जाएगा? तो कच्छ गुजरात में किया जाएगा। दुनिया का सबसे बड़ा नहर लॉक जीस लुइस इज्म ईडन का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो नीदरलैंड में किया गया है। दुनिया का सबसे बड़ा दूध उत्पादक देश कौन बना है? तो यह भारत है। दुनिया का सबसे बड़ा दूध आयात करने वाला देश कौन बना है? तो चीन है। दुनिया के सबसे नया गणराज्य कौन सा देश बना है? तो यह बारबाडोस। और भारत ने किस दर्रे पर दुनिया की सबसे ऊंची सड़क जो कि बावन किलोमीटर लंबी बनाई गई है? तो यह उमलिंगला दर्रे पर। विश्व के सबसे ऊंचे रेत के किला का निर्माण किस देश में किया गया? तो डेनमार्क में किया गया है। एशिया के सबसे लंबे हाई स्पीड ट्रैक जो है नेट ट्रैक्स का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो इंदौर मध्य प्रदेश में किया गया। विश्व में सबसे अधिक तितली की प्रजातियाँ किस देश में पाई जाती हैं? तो कोलंबिया में पाई जाती हैं। दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हीरा किस देश में खोजा गया? तो बोत्सवाना में खोजा गया है। और अगला है दुनिया की सबसे पुरानी पशु गुफा पेंटिंग जो कि पैंतालीस हज़ार पाँच सौ साल पुराना है, कहाँ खोजा गया? तो इंडोनेशिया में खोजा गया है। यह एशिया का सबसे बड़ा मवेशी पार्क किस राज्य में खोला गया? तो तमिलनाडु में खोला गया है। अटलांटिक महासागर को अकेले नाव चलाते हुए पार करने वाली सबसे कम उम्र की महिला कौन बनी है? तो यह जैस्मिन हैरिसन। विश्व का सबसे छोटा सरीसृप जिसे ब्रुकेसिया नाना के नाम से जाना जाता है, किस देश में खोजा गया? तो मेडागास्कर में खोजा गया है। विश्व का सबसे बड़े पवन ऊर्जा संयंत्र का निर्माण कौन सा देश कर रहा है? तो यह दक्षिण कोरिया। विश्व का सबसे बड़ा मछली प्रजनन क्षेत्र किस सागर में खोजा गया? तो वेडेल सागर में खोजा गया है। और है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी से जुड़े प्रश्न। तो भारत का पहला नाइट नेविगेशन मोबाइल एप्लीकेशन को किसने शुरू किया है? तो असम ने शुरू किया है। भारत के पहले ग्राफीन इनोवेशन सेंटर की स्थापना की मंजूरी कहाँ मिली है? तो केरल में। और भारत का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? तो गुरुग्राम, हरियाणा में। राफेल लड़ाकू विमान उड़ाने वाली पहली महिला पायलट कौन बनी है? तो यह शिवांगी सिंह। और दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे शक्तिशाली space telescope James Webb space telescope को किसने लॉन्च किया? तो नासा के द्वारा लॉन्च किया गया। नासा जो अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी है। वैज्ञानिकों ने यूरेनियम का सबसे हल्का प्रकार विकसित की, इसे क्या नाम दिया गया? तो यू टू वन फोर यानी कि यूरेनियम टू वन फोर नाम दिया गया है। मौसम और जलवायु परिवर्तन का पूर्वानुमान लगाने वाला दुनिया का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर का विकास कौन सा देश कर रहा है? तो यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम कर रहा है। वैज्ञानिकों ने अभी तक के सबसे छोटे ब्लैक होल की खोज की, उसका नाम क्या रखा है? तो यूनिकॉर्न नाम रखा गया है।
वेगोनिया प्रजाति का सबसे बड़ा पौधा जो कि वेगोनिया गिंगेटिका कहा कहाँ खोजा गया है? तो यह तिब्बत में खोजा गया है। हाइड्रोजन के असामान्य बादल से बनी आकाशगंगा में सबसे लंबी संरचना की खोज वैज्ञानिकों ने की, इसका क्या नाम दिया गया? तो मैगी नाम दिया गया इसका। अब है खेल कूद से जुड़े जो है घटनाक्रम। तो भारत का पहला पैरा बैडमिंटन अकादमी कहाँ बन रहा है? तो यह लखनऊ में बन रहा है। फिर है भारत की पहली स्पोर्ट यूनिकॉर्न इंटरप्राइजेज कौन बनी है? तो यह सी एस के यानी कि चेन्नई सुपर किंग्स। एक हज़ार अंतर्राष्ट्रीय एक दिवसीय यानी कि वनडे मैच खेलने वाला विश्व का प्रथम देश कौन बना है? तो यह भारत। अब है भारत का दूसरा तथा दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम का निर्माण कहाँ पे हो रहा है? तो जयपुर में किया जा रहा है। भारत का दूसरा है और ये दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट जो है स्टेडियम। भारत की सबसे बड़ी कुश्ती अकादमी की स्थापना रेल मंत्रालय द्वारा कहाँ की जा रही है? तो किशनगंज दिल्ली में की जा रही है। रणजी ट्रॉफी के पदार्पण मैच में तिहरा शतक लगाने वाले भारत के पहले बल्लेबाज तो यह सकीबुल गनी जो कि बिहार से हैं। अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में भारत का दूसरा सबसे अधिक विकेट लेने वाला गेंदबाज कौन बना है? तो यह आर अश्विन। और पहले जो गेंदबाज हैं वो है कपिल देव। फिर है टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? तो यह साकिब उल हसन। और अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में विश्व का तीसरा सबसे अधिक विकेट लेने वाला गेंदबाज कौन बना है? तो यह जेम्स एंडरसन। विश्व चैंपियन मैग्नस कार्लसन को हराने वाले सबसे कम उम्र के शतरंज खिलाड़ी कौन बने हैं? तो इनका नाम है रमेश बाबू प्रज्ञानंद। अब है पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी से जुड़े घटनाक्रम। तो इसमें पहला है भारत का पहला बांस गांव किस राज्य में बना है? ये पूछा जा सकता है, तो त्रिपुरा में बना है यह। और भारत की पहली जैव सुरक्षा स्तर थ्री की नियंत्रण मोबाइल प्रयोगशाला किस शहर में लॉन्च किया गया? तो नासिक में लॉन्च किया गया यह। सौ प्रतिशत प्लास्टिक वेस्ट न्यूट्रल बनने वाली पहली भारतीय उपभोक्ता वस्तु कंपनी कौन है? तो यह डाबर। और एशिया का सबसे बड़ा बायो सीएनजी प्लांट गोबर धन संयंत्र की शुरुआत कहाँ की गई? तो इंदौर मध्य प्रदेश में किया गया है। भारत का पहला ओ ई सी एम किसे घोषित किया गया है? तो अरावली जैव विविधता पार्क को घोषित किया गया है यह। भारतीय रेलवे का पहला सौर ऊर्जा संयंत्र कहाँ लॉन्च किया गया? तो मध्य प्रदेश में लॉन्च किया गया। भारत का पहला राज्य स्तरीय बर्ड यानी कि पक्षी एटलस किसने जारी किया? तो केरल के द्वारा जारी किया गया है। विश्व की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सौर ऊर्जा परियोजना जो कि 600 मेगावाट की यह सौर ऊर्जा परियोजना है का निर्माण कहाँ पे हो रहा है? तो ओंकारेश्वर बांध जो कि मध्य प्रदेश में है। यह विश्व की सबसे बड़ी जो है फ्लोटिंग सौर ऊर्जा परियोजना है। किस एक्सप्रेसवे पर भारत का पहला और एशिया का सबसे बड़ा यानी कि 12 किलोमीटर वन्यजीव संरक्षण गलियारा होगा? तो वह दिल्ली देहरादून एक्सप्रेसवे पर।
और अंतिम यह क्वेश्चन है, नए छः परमाणु रिएक्टर स्थापित करने की सैद्धांतिक मंजूरी के बाद जैतापुर, जो कि महाराष्ट्र में है, भारत का सबसे बड़ा परमाणु ऊर्जा उत्पादन स्थल बन रहा है। अब इसकी कुल कितना मेगावाट क्षमता होगी? तो अब इसकी क्षमता जो है 9900 मेगावाट होगी। तो दोस्तों ये था आपका करंट अफेयर्स के 200 महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि आपके कल का एग्जाम आर ओ मेंस है, फिर uppcs exam 2022 जो कि 12 जून 2022 को प्रस्तावित है। तो इन सभी परीक्षाओं के लिए जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है। आप लोग एग्जाम से पहले एक बार जरूर देख करके जाइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और पीडीएफ इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।